Hello everyone, welcome to my channel. आज मैं एक इंफॉर्मेटिव वीडियो लेकर आपके सामने उपस्थित हुई हूँ कि किस तरह से हम लोगों को, हम लोग आजकल यूपीआई ऐप के थ्रू हम लोग पेमेंट करते हैं। कोई भी आज लॉकडाउन में बाहर निकलना नहीं चाह रहा है, तो इसके लिए हम लोग गूगल पे, फ़ोन पे और पेटीएम ऐप का सहारा लेते हैं, जो कि बहुत ही आसान होता है हैंडल करना। लेकिन इसी में आजकल ज़्यादा से ज़्यादा फ्रॉड देखने को मिल रहा है। किस तरह से, देखिए आज मैं आप लोगों को बताना चाहूँगी और ये बहुत ही अच्छा वीडियो है, एंड तक इसे ज़रूर देखिएगा। गूगल पे, पेटीएम और फ़ोन पे पे हम लोग जब पेमेंट करना चाहते हैं या कोई हम लोगों से कहता है कि आप विनर हुए हैं, आपके नाम इतना प्राइज़ है, हम आपको पैसा भेजना चाहते हैं, तो उसमें वो लोग क्या करते हैं, वो लोग कहते हैं हमसे कि हम आपको एक क्यूआर कोड, जी हाँ क्यूआर कोड, मैं आपको इमेज बताऊंगी, क्यूआर कोड का वो लोग इमेज भेजते हैं और कहते हैं इसको आप स्कैन कीजिए और फटाफट आपका पेमेंट हो जाएगा। या तो वो लोग हमको पेमेंट कर देते हैं या हमसे पेमेंट ले लेते हैं। ये देखिए स्क्रीन पे आया है क्यूआर कोड। ऐसा ही एक इमेज वो लोग आपको भेजेंगे और कहेंगे ये क्यूआर कोड है, इसको आप स्कैन कीजिए। यहीं पर आपके साथ फ्रॉड होने के मैक्सिमम चांसेस रहते हैं। आपको किसी भी तरह से किसी भी हाल में इस क्यूआर कोड को स्कैन नहीं करना है। क्यों? क्योंकि जैसे ही आपने इसको स्कैन किया, बिना आपके अकाउंट नंबर बताए, कोई भी आपका अकाउंट डिटेल्स बताए, आपके खाते से उनके खाते में फंड ट्रांसफ़र हो जाता है ऑटोमेटिकली। बिना किसी बैंक डिटेल जाने वो लोग आपका पैसा निकाल सकते हैं। इसलिए क्यूआर कोड को इन फ्यूचर कभी भी कोई भी कहे स्कैन करने के लिए तो आपको नहीं करना है। इस बात का आपको ध्यान हमेशा रखना है। क्यों? क्योंकि हम लोग कभी भी, हम लोग ओएलएक्स में बेचते हैं, हम लोग कहीं पर और किसी से पेमेंट लेना चाहते हैं, तो प्रिकॉशन के तौर पे हम लोग कहते हैं कि नहीं, आप पहले हमारा पेमेंट कर दीजिए और फिर हम लोग आपको दे देंगे वो प्रोडक्ट या कुछ भी। तो वो लोग कहते हैं बड़ी आसानी से, ठीक है, आपको बैंक डिटेल नहीं भेजना है, आपको मैं एक क्यूआर कोड का स्कैन करने के लिए बोल रहा हूँ, आप इमेज पर स्कैन कीजिए और हम लोग आपको पेमेंट कर देते हैं। हम लोग भी खुश हो जाते हैं फटाफट और हम लोगों को वो इमेज भेज देते हैं। तो जैसे ही वो लोग इमेज भेजते हैं, हम लोग स्कैन करते हैं, मिनटों में हमारे खाते से फंड डेबिट हो जाता है और उनके खाते में ट्रांसफ़र हो जाता है। Thank you for watching my video. Please subscribe my channel. आपने अभी तक अगर कमेंट नहीं किया है तो मेरे वीडियो पे ज़रूर कमेंट कीजिए और बताइए मेरी वीडियो आपको कैसी लगी। Thank you very much.